हलो फ्रेंड्स, वेलकम टो माई यूटूब चैनल आटिटूशन सेंटर, आज हम माईक्रो ओरिगनिजम की वज़े से उने वाली बिमारियों को याद करेंगे, ट्रिक्स से, तो माईक्रो ओरिगनिजम होते क्या है? इससे सुक्सम जीव जिनको हम बίνा मैक्रो सकोप की साइथा से देख नहीं सकते हैं तो इसके मेजर ग्रूप क्या है? बतलं टाइप क्या है मेजर तो क्या होता है इसके वायरस, बैक्टिरिया, प्रोटोजोवा, फंगी, आलगी टोटल हमारे 5 टाइप है इसके माइक्रो ओर्गनेजम के इंदी में तो वाइरस को क्या बोलेंगे हम वाइरस को हम विसानु बोलेंगे बैक्टिरिया को जिवानु प्रोटोजवा प्रोटोजवा तो हमारा फंगी हमारा कवक होता है अलगी हमारा सेवाल होता है टोटल हमारे ट्रिक की याद करनी है, छोटे DM का खास chapter ठीक है, छोटे DM का खास chapter, छोटे को हम रिलेट करेंगे, छोटे माता से छोटे माता, कोई इंगलिस में क्या बोलते है smallpox, ठीक है तो छोटे से क्या हो जागा हमारी, छोटे माता smallpox, DM के D से हमारा Dengue, और M for mumps, ठीक है कट माला का रोग बोलते हैं इंदी में mumps, खास को रिलेट करेंगे, खास को रिलेट करेंगे खसरा से, खसरा missiles, खसरा भी हमारा किसे होता है virus होता है, missiles C4, chicken pox H4, hepatitis A4, AIDS P4, polio T4, trochoma E4, influenza R4, rabies total हमारी कितनी होगी, 11 disease होगी, सिर्फ हमें क्या याद रखना है, छोटे DM का खास chapter, inflange spelling आई से होती है, लेकिन यहाँ पर E है, तो E की थोड़ी sound आती है na, inflange, तो इसलिए हमने बस E से रिलेट किया है, याद रखने के लिए R4, rabies अब हमने इसके नाम तो याद कर लिए, कुछ extra question और देख लेते हैं, जो exam में पुछे जाते हैं, तो छोटी मात है क्या थे हमारी, smallpox smallpox, smallpox का जो परवाई तंग होता हमारा support स्रीज होता है, पूरे स्रीर को परवाई करता है और जो इसके virus का नाम है वाईरस का है, smallpox के virus का नाम क्या हमारा very cella very cella smallpox के virus का नाम क्या है, very cella इसमें क्यों होता हमारा, हलका बुखार होता है और स्रीर पर पीतिकाई हो जाती है यह था हमारा smallpox, virus का नाम याद रखना है very cella, next हमारा dangle d4, dangle गभी किससे होता हमारा, virus होता है इसमें पूरे स्रीर प्रवाइद होता हमारा जो इसके virus का नाम है virus का नाम है arbo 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 virus का नाम है इसकी वाजनी से त्कमें dangle प्रखना होता है, इसमें क्यों होता है तो ये दर्द करता है खास से हमारा है खसरा खास क्या हमारा खसरा खसरा मिन्स मिसल्स इसमें भी हमारे क्या आप संपूर्ण सरीर परवाई तंग होता है जो इसके वाइरस का नाम है वाइरस का नाम है इसका रूबिला रूबिला ठीक है रुबिले एसके वाइरस का नाम है जो इसमें टिक्वा लगता है ना, खसरे में जो टिक्का लगाते है Aid fever M.R M.R., Moms, Missel, रुबिला Moms, Missel, रुबिला टिक्के के नाम में रुबिला आता है तो इसके वाइरस के वज़े से हमें क्या आता है खासर होता है μैंस ओमारा चिकन-पोक्षट चिकन-पोक्षट इस के वाइरस का नाम होता है यह वैरी Dr. Whaly यह व्य हो लगें जो चोटी माहता शमाल पोक्षट के वाईरस का नाम था उसकर वयरी सेल विलया, प्लाव।D इस में बहुत ही तेज बुखार होता हमारे, स्रीज पर लाल दाने निकले तो, इंगलिमें क्या बहुत हैं? राल दाने नकलता हैं, प्लाव। नागरे स्प्णिट, तब क्या॥ जखन से committee करता है पिलिया और इसकी वजय से हमारे सेरीड में क्यों होते है लक्सन दिखाई देते हैं जो क्या है पिसाब का पीलाना आँक हुए तबचा पीली और जाती है ठीक है बोलते ना पीली ओ कि- ऐसे सब्सेजादा पitoid Na आइठी तो होगी हुँ मैं हुँ मैं था इम आमीन थो हु वाईरस। इसके फल वाईरस को सबसेजादा परवाई तंग होता इसमें Daisy WBC को सबसे ज़्यादा प्रवाइद करता है WBC को पति रख्षा पनाली को और इसके लख्षन क्या है रोग पति रख्षा समता बिल्कुली नस्ट हो जाती है जिससे हमारे सिर में कोई भी विमारीय ठीक होते है उसकी उसकी को नस्ट कर देता है यह AIDS से रिलेटिक कुछ और बा इसकते हमारा ELISA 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 इसके क्या है test का नाम है E for enzyme-linked Imino-sovent array ठीक है इसके test नाम क्यों गाएदेश एलीशा ठीक है test का नام भी पूछ स Congress ले आञता है बहुत बार, तो एक इसके लिए क्या है, हम हर साल awareness day बनाते है, 8 से, तो 1 December को क्या बता है, 8s day बना जाता है, 1 December को 8 day बनाते हैं, और जो इसके लिए दवाई होते हैं, medicine, medicine का नाम क्या है, इसका, AZT, AZT, तो AIDS से related हमें यह सब बाते याद होने चीए, तो virus का नाम HIV, test का नाम ELISA, एक दिसंबर को हम awareness day बनाते हैं, इसके लिए AZT, इसकी क्या है, medicine का नाम है, next हमारा P4 polio, जो इसके virus का नाम है, virus का नाम भी इसके क्या है, polio, ठीक है, तो virus का नाम भी हमारे क्या है, polio ही है, और जिसमें सबसे ज़्यादा परवाई तंग होता है, हमारा गला, रीड, या न अधा आए, बस हमें यह यहाद रगना, भई, polio किस की वज़ेस होता है, virus की वज़ेस होता है, वायरिस का नाम भी इसके वायर चा नाम है, polio है, next हमारा T4, tracoma, ठीक है, T4, tracoma, तो tracoma सबसे परवाई तंग हो, कून सहता है, आँक पे सबसे जाधा सर योजादा है, Elyphreniza, यह या लगळे और pelar for rabbits ठ shortened टो यह क्या करता हैjes हमारेतंत्र का तंतरं नरुवज्स system को सब्सक्राइधं करता नाम क्या है वायरिस का नाम SCOTT यह क्या वायरिस का नाम है से और इसमें क्या हता हैlov noir maker तंतर नर्वास सिस्टम होता है तो रेवीज के हमारे चुवे कुट्टे के काटने से होता है तो इसी की तरह भी इविकरने लगता है रोगी पागल हो जाता और जीव को बाहर निकालता है यह हमें सब बतते याद होनी चीए इन सबसे ड्यू डिसिस से और एक पल्पूर्ण होमारी है हकना तो सबसे से बैक्टीर्या से अन्यवाली हैसीज को पढ़येंगे तो सबसे ह्ले है हम से हमारा हमें OH याद कर ऑख नू पलबर, ठीक है, शू ले टूटे दिल, नू पलबर, ठीक है, तो यह से टेके याद गणी है, तो छो से हमारा क्या होज़ेगा, कुलेरा, कुलेरा में हेजा, और लिप्रेसी, ले से क्या होज़ेगा, हमारा लिप्रेसी, कुछ रोग, टू, टू से हमारा क्या होज़ेग हमारी tuberculosis TE से क्यों हो गया tetanus हो गया और दिल के TI से क्यों हो गया diptheria ठीक है क्यों हो गया diptheria और new KNE से क्यों हो गया हमारा pneumonia क्या होता है pneumonia peace में silent होता है तो इसे क्या मिन गया pneumonia पल के से प्लेग हो गया हमारा पल प्लेग ठीक है और BR से हम क्या करेंगे bacteria disease है तो टोटल कितनी हो गया हमारी साथ याद हो जेगे हमें ट्रिक से एक हमारा T से हम क्या typhiad से रिलेट कर सकते हैं ताइफाइड वो भी हमारा किसे होता है बैक्टिरिया से यता है ठीक है टाइफाइड भी हमारी क्या से है बैक्टिरिया डिसीज है टोटल एट डिसीज हमारी ऐसे ट्रिक से याद हो जगे हमारी कितनी होगे हमारी टोटल एट डिसीज हमने ट्रिक से ऐसे पड़ लिया है अगर जिसको भी यह ट्रिक नहीं याद होते हैं तो हम इसके लिए साइकेंड ट्रिक लेके आए हैं साइकेंड ट्रिक हमारी पंडित का टीक का नू है ठीक है पंडित का टीक का नू है पंडित के पीसे के हो गया हमारा प्लेग हो गया पंडित के पीसे प्लेग हो गया २ से humble, डिक्तिरिय, य 110 मात साव। टपेधिक टीवी और का काली, खास्य। थेकसे हैं वो पिंक्ज घुप्नोय होगया, यहادख यह से TK के टा से रिलेट करेंगे हम टायफैड को टाफिल टायफैड और COM, से Heald KTs से हमारा केज हो जेगा ठीक है टोटल कितनी होगे हमारी नाइन डीसिज हो जेगी तो इंदी मीडियम वालों के लिए सबसे बेस्ट ट्रीक है तो पंडित का ठीका न्यू है पीफोर प्लेग डीफोर डिप्थीरिया तैफोर तपेदिक टीबी और काफोर कालिखासी टाफोर टीफाइड और टीफोर टैटनास टीके के का से फिर कुष्ट रोग से करेंगे हैं लिप्रोसी नूसियम है निमोनिया और है से एजाब ठीक है टोटल नाइन डीसिज हो जगी ये इंदी वीडियम वालों के लिए बैस ट्रीक है बाकि जिसको इंगलिस में याद करने आता ह हम य्याद कर सकते हैं चुले, टूटे, दिल, नू, पलवर ठीक है इसे भी हमारे की रहा है यए डीसिज याद होज़ेंगे हमें आप में ट्रिक से ये सारे डीसिज याद होज़ेंगे कुछ सेक्षर को संदेख लगते हैं निसे तो सबसे पहले बात करते हैं हमारे को रु तो इसके जो बैक्टरिया का नाम है किस बैक्टरिया के वजए से होता है यह होता है हमारा वीब्रो कोलेरा के वजए से और इसमें किया सबसे ज़्यादा प्रवाहित होता हमारा जो सबसे ज़्यादा प्रवाहित होते हैं वो क्या तमारा आज सबसे ज़्यादा प्रवाहित होती है इसमें जो इसके लक्षन है ना तो क्या लक्षन होते हैं लगातार दस्त और उल्टी लगना एजा के लक्षन हमारे symptoms बोलते हैं जिसको लगातार उल्टी है लगती है दस्त लगते हैं तो next हमारी टाइफएड तो next कria हमारा टाइफएड तो टाइफएड अज हमारी सर्श प्रोफाई तंग हमारे की होती है छोटी यहांत ही होती है और टाइफएड में क्यों तेज過去 सरदर्दिसके little जब टेस्ट कराते है तो टेस्ट का नाम क्या है टेस्ट का नाम है इसके से याद रखना करें भी पुन लेतर आता है किमले कर एक कर नाम विडलकेघ कमा टो तो यह तो टाइफाइड के टेस्ट कर नाम क्या है विडल टस्त और इसके सिंटम स्क्विक्डल्ड के ऑलगें तेज-बुखार हो ना सिर्धर्ड हो ना और टेस्ट सबसे इंपोर्टन है, याद रखना है, इसके टेस्ट का नाम क्या हता है, विडियल टेस्ट, तो next disease है हमारी टीवी, इसका पुरा नाम क्या है, टूबर क्लोसिज, याद रखना है, इसका पुरा नाम क्या हो गया हमारा, टूबर क्लोसिज, ठीक है, पुरा नाम इसके बैक्टिरिया की खोज किस ने की थी बैक्टिरिया की खोज की थी रोबर्ट कोज ने ठीक है तो रोबर्ट कोज ने इसके बैक्टिरिया की खोज की थी और कब की थी 1882 में ठीक है 1882 में रोबर्ट कोज ने टीवी के वाइरस की बेक्टिडिया की खोज़़ की थी और बेक्टिडिया का नाम के होगoshima mycobacterium tuber closes तो इसके सिंटम्स होगे बार-बार खाँसी के साथ कफाना और रक्त भी निकल ना फेपड़ों को सबसे ज़ादा प्रुवायद करता है हमारे स्रीर में फेफडों को सबसे ज़्यादा प्रवाइद करता है फेफडों को सबसे ज़्यादा प्रवाइद करेगा ठीक है सबसे प्रवाइद हम क्या हो गया हमारा फेफड़े ही हो गया और दूसरा क्या है इसका दूसरा नाम क्या है इसका श्रय रोग भी बोलते इसको तो हमें टीवी से रिलेटिडि़ी ये सब बात याद रखने तीवी के बैक्टिरिया की किस ने की थी रोबट कोजने 1882 में नेक्स्ट हमारा टैटनस तो टैटनस सबसे ज्यादा किसको प्रवाइद करेगा तंतरी का तंतर को प्रवाइद करेगा नेर्वस सिस्टम को सबसे ज्यादा प्रवाइद करता है और इसके बैक्टिरिया का नाम है इसके पेक्रिय का नाम है Clostium Tetany ठीक है? इसके जो symptom होता है तेज बुखार होना, सरीर में एठन होना और लोक जैक हो जाता है जबड़ा बंद होना ठीक है इसके क्या? इसके Tetanus के Symptoms हैं यह याद रखना में Next हमारा Plague Plague टो प्लेग कॉम ब्लेक डैथ भी बोलते हैं तो ये कौशन होगया गजहा प्लेक को बोलते हैं डुसरा engine घक कीmill वज़े सतीवाल प्लेक को बोलते हैं डुसरा ये होथा किसे बजह से ए्प्लेग को बोलते हैं दुसरा ये बाद फ्लेक के इस्वाइबORE कमतोरें चूय क Director के का क्या करता है सोसे ज्यादध परभाइद करता है इसके वाय।क है इसके वाय।क है थी। बैक्टिरियम डिप्थीजीन तो इसमें जो मेडिसीन लेते हैं हम द्वाई का नाम होता हमारा डी-पी-टी ठीक है डी-पी-टी डी-पी-टी की फुल फोर्म क्या हो गया हमारी डिप्थीरिया पर्ट्यूसिज एंड टेटनस ठीक है डिप्थीरि हो गया काली खासी हो गया टेटनस की बिमारियों से बचे नेक्स्ट हमारा ठीक है निमोनिया निमोनिया तो आपको सभी को बतोगा सबसे जाधा परवाईतंग क्या होता है मारे फेपड़े ही होते है सबसे जाधा परवाईतंग इसमें किता तेज बुखार होना फेपड़ो में सूजन होना ठीक है तो इसके क्या है सिंस्टम्स है सारे है जो इसके बैक्टिरिया का नाम होता है डिबलो कोकस नीमोनी ठीक है डिबलो कोकस नीमोनी ठीक है तो याद रखना है सबसे जाद प्रवाई तंग फेपड़े होते ह तेज बुखार होना फेप्डवों सुसंन इसके स्मिंटम से स्मिंटों। नेच्ट अमारा प्रोटोजवय से वन्हें वाली बीमारी तो बढ़ानached इसके लिए आहा में रखना क्या याद , डिपक में सूर्ज क्या याद रखना है , दिपक में सूर्ज तो दिपक के D4 क्या होता है डायरिया और دिसांट्री। दौनों किसे इख स्लिक्तु भीमारियो घ्ञार है। अगला पिखक प्रेया किते हैं.. पायरिया, पायरिया की लक्सन क्या है, मसूडों से रख्त निकलना, मतलब खून निकलना, ठीक है, मसूडों से खून निकलने लगता है, यह पायरिया की लक्सन है, सबसे ज़्याद प्रवाइद के क्रस्क को करता है, मसूडों को करता है, अगला क्या मरक के फोर कलाजार, ठी तो किसको करता है बोन मेरो को ठाश्टी मंजा को सबसे जाद पसनी दिखार होना को आगी आट बालू मख्य को बालू मक्ही सब्सके bone marrow को सबसे ज़्याद़ प्रवाइद करता है, अगला है हमारा M4 malaria, ठीक है, दीपक्या हमारे 3 complete हो जगता है, meme में से M लेंगे M4 malaria, ठीक है, malaria से related कुछ बाते जान लेते हैं, जो हमारे exam prospective accounting important है, तो malaria, malaria सबसे ज़्याद़ प्रवाइद किसको करता है, सबसे ज़्याद़ एफेक्ट किसको डालता है, RBC को डालता है, red blood cell को, ठीक है, ये malaria के रोगी में red blood cell नस्ट हो जाती है, जिसके वज़े से उनकों की कमी हो जाती है, अगला हमारा parasite, तो इसके malaria के parasite का नाम है, plasmodium, plasmodium, ठीक है, ये क्या हमारे, malaria के parasite का नाम है, अगला ये फैलता को ना, भई वाग को ना जो फैल आता है, इसका नाम है female anaflis, female, female, female anaflis mosquito, ठीक है, ये क्या हमारे इसके, female anaflis mosquito, इसको फैलाता है, जिसके काटने से, हमें क्या हता है, malaria होता है, और कुछ बाते हमें याद देख रहे हैं, जो malaria सब्द का सब्से पहला, पहली बर उप्योग हुआ था है, 1827 में हुआ था, malaria सब्द पहली बर रहा था, उसके बाद क्या है, एक scientist थे हमारे, leven नाम के, leven, leven नाम के scientist थे, जिसने, क्या क्या था, 1880 इस्वी में, malaria में, plasmodium की खोज की थी, ठीक है, malaria के रोगी में, किस की खोज की थी, plasmodium की खोज की थी, malaria के रोगी में, plasmodium होता है, और, 1800, यहां लिख लेपते हैं, 1887 में, 1887 में, scientist हमारे, Ronald Rus, Ronald Rus, ठीक है, Ronald Rus, ने 1887 में, बता था, कि जो हमारा malaria है, किस के वज़े से फैलता है, plasmodium के वज़े से फैलता है, तो यह है, हमें याद हो जगा, 1887 में, Ronald Rus ने पुष्टी की थी, जो हमारा malaria है, protozova की वज़े से फैलता है, और protozova में, paracite का नाम किया, plasmodium है, ठीक है, यह सब भी बाते हैं, हमें malaria से रिलेटीर याद अखनी है, आगे देखते हैं, next हमारा, सूरज के, हम रिलेट करेंगे, sleeping sickness से, sleeping sickness, जो क्या हमारी नींद की बिमारी है, यह नींद की बिमारी, सबसे ज़्यादा प्रवाइद किसको करती है, मस्तिक करती है, हमारे दिमाग को सबसे ज़्यादा प्रवाइद करती है, और इसके, वहाग का नाम क्या है, हमारे इसके वाग का नाम है सी सी मक्खी ठीक है याद रखना है सी सी मक्खी टीस में क्या है साइलेंट है सी सी क्या है मक्खी इसका क्या है वाग का नाम है सी सी मक्खी ठीक है ये सब बाते हम याद रखनी है जो इसके लक्षन क्या है बहुत नींद के साथ बुखार होना sleeping sickness के लक्षन है यह भी किसके वज़ेश होती है प्रोटोजोगा की वज़ेश होती है तो क्या बोलेंगे गंजा-दमाद-खजाए-फुट तो इस ट्रिक से हम क्या है कबक्ष्य होनुमाल भिमारियों को याद कर सकते हैं ग hairst reh min गanza pana जिसे कहा बलते हैं बलेड्य नेस दा यह द माद में से दै और मा क्यों गया एधक trä कूं गया तुअ मुतुरा है इसमें और यहां से दा और दै लगाके क्या हो गया दाद हो गया ठीक है दा और दै दाद हो गया इसके क्यों बोलते हैं रिंग वोम क्ख़ाओ से हम क्या कर हो ए खाज है न क्या हो सब्क्रिक्छ क्रुध फंगर शे जह उने वाली बीमारी हम एक ही ट्रिक्स चेया याद कर शकता है 500-500 तो अमारे याद को दक्रूद से याद कर सकते लिखना इकन इस राफो ठीक है सबर फर्स्ट क्या हमारा S है S4 स्केपिज जिसे क्या होते है हमारी स्कीन की बिमारी होती है खाज बगार लगती है ठीक है सेकिंड क्या है A A4 है अस्थमा B B4 हमारा ब्लेडनेस ठीक है गंजापन फिर दुबारा से B के बाद A A4 एथलेटिक फूट फोर्थ नंबर एथलेटिक फूट और फिपता हमारा R4 रिंग वों ठीक है रैडिस पोटो जाते है दाद बगारा यह इंगलिस मीडियम वालों के लिए इंगलिस में याद कर से हैं अगर जो इंदी में याद करना चाता त vaALoka के लिए और यह इंगलेज वुआ के लिए आप जो भी याद कर सकते हो वह याद करो ठीक है जो आपको easy लगन फिक्त गंजापन बाल गिरने लगते हैं सिर्पेसे बाल किरने रगते हैं दंव इसमें क्या सांस लेने पर रूल में होत पेपनो में कमी आज जाती है दाद इसमें क्या रिंग वों बनते हैं इसंतों पडलाOM के र्ण ऐ constructive रंग के ओडने लगते हैं नेक्स्टे हमारा खाज में उलग क्या है हमें खुजली होने लगते है शरीर पर श्रीर पे लेक्स अमारा एथलैटिक फूड इसमें पैरो की तृचा फटन लगती है। मोटिकों ने लग जाती है। अञ़ितка आपने फाइरो की वजयस होते है। ख़ंग चानव मैं अगिके लकार देनके मैं रहणे संरे होता श제र्म कर्यां लेक लेकी chi रहा